वार्ड नमबर 22 के आसपास की महिलाओं ने पूर बर्षत अंजू शर्मा के नितुरिव ने गायत्री मंदिर रोड पर पानी की समस्या के चलते रोड जाम कर दिया इसके चलते वहां जालों को कुछ समस्या का सामना करना पड़ा सूचना पर कोत्वाली स्थाना पुलिस वे जल्दाय अधिकारी मौके पर पहुचे वहां उन्हें महिलाओं के अगरोश का सामना करना पड़ा महिलाओं का आरोप था कि उन्हें पिछले 6 मां से पानी नहीं मिल पा रहा और जब जल्दाय अधिकारियों के पास जाते हैं तो वहां उनकी कोई सुनवाई नहीं होती मजबुरान उन्हें जाम लगाना पड़ा महिलाओं के साथ चक्कर काट रहे हैं वाटर वॉक्स में लेकिन उसके वावजूद भी किसी परकार की कोई सुनवाई है सबसे बड़ी बात यह है कि यह बोरिंग सांसक कोटे से शेंशन हुई पड़ी है तकरीबन आठ महिने पहले से जो 21 शांसक जी ने बोरिंग सेंशन की थी उसमें ये एक बोरिंग है उसके वावजूद भी वाटर वॉक्स वाले हर रोज एक घंटे में मशीन लग रही है आज दो घंटे में लग रही है, हर रोज इंतिजार करते हैं, हर रोज वाटर वॉक्स चक्कर काट रहे हैं ऐसा क्या बात है कि यहां पर बदलब या तो हमारे लिए हमें कोई बोरिंग करो या ना करो हम लोगों के लिए पानी की वेवस्था करो और सबसे बड़ी चीज है, इस महले में दो कोविट के मरीज निकले हैं उसी जगह से सभी लोग पानी भर रहे हैं, जिससे यह बीमारी फैलने का भी पूरा खत्रा है उसी जगे से कवीट के जो मरीज के परीवार आले भी पानी पहर रहा है उसी जगे से पुरा पानी भर रहा है तो आप बताई kleinerा कि किस तरीक reckless हम लोग वस्ता कर से लिख करें ना तो UN-लोगों को हम यह कह सकते हैं कि आप लोग mäनमे बरो कि यह बेसिक जिरूरत पे और किस तरीखे से मझलोग के जिस तरीखे तरीके से अलवर। टोवीड फैल रहा और उसके बाद भी इस्तिति की जा रही है वैसा है सब कुछ है उसके बाद वी क्यों हमें इसी चीज का जॉब चाहिए कि आखिर क्यूं किया जा रहा हैसारो आज बोरिंग होईगी, कल बोरिंग होईगी, बोरिंग वाला आते ही नहीं है क्या नाम है अपन? मन्जुग